एक आदमी को चार किलो गेहूं और एक किलो चावल मिलता है, पाँच किलो। हम इसका फिफ्टी परसेंट इंक्रीज़ कर रहे हैं अभी इस महीने के लिए, तो साढ़े सात किलो राशन एक व्यक्ति को दिया जाएगा और वो फ्री दिया जाएगा। अभी तक दो रुपये किलो गेहूं के लेते थे, तीन रुपये किलो चावल के जो हम चार्ज करती थी सरकार, और चीनी के जो मेरे ख्याल से तेरह रुपये है वो लिया करते थे। अब वो फ्री राशन दिया जाएगा, आपसे पैसे नहीं लिए जाएंगे। और हम कोशिश ये कर रहे हैं कि अप्रैल महीने का राशन जो है, जो डेढ़ गुना राशन है अप्रैल महीने में जो दे, वो अप्रैल महीने का राशन आपको तीस मार्च से ही देना चालू कर दें। इतना समय हमें लग जाएगा केंद्र सरकार से प्रोक्योर करने में और ट्रांसपोर्ट करने में और बांटने का इंतज़ाम करने में, तो तीस मार्च से ही हम लोग लागू कर दें। मेरी सब लोगों से जो भी राशन लेने जाएंगे उनसे विनती है कि वहाँ पे भी राशन की दुकान पे भी भीड़ ना लगाएं। अगर लाइन में लगें तो थोड़ा सा लाइन में एक एक मीटर का फासला दे के लगें, सबको राशन मिलेगा, चिंता मत करना। जिन जिन को राशन लेना होता है सबको राशन मिलेगा। आप लोग सुबह सुबह वॉक के लिए निकलते हैं, मेरी आपसे विनती है थोड़े दिन वॉक बंद कर दीजिए, घर में योगा कर लीजिए, घर में और तरह तरह की एक्सरसाइज कर लीजिए, लेकिन थोड़े दिन के लिए वॉक बंद कर दीजिए। और अपने घर में भी जब रहें तो अपने नौकरों से और हो सके तो ज़रूरत पड़े तो फैमिली मेम्बर से भी थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखिए, अपने घर के अंदर भी अलग कमरे में रहें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आ, अभी Lockdown हम नहीं कर रहे, लेकिन अगर आपकी सेहत के लिए, आपकी ज़िंदगी के लिए, आपको बचाने के लिए, हमारी Delhi के लिए, हमारे देश के लिए ज़रूरत पड़ेगी तो हमें हो सकता है Lockdown भी करना पड़े, लेकिन अभी इसकी ज़रूरत हमें नहीं लग रही। तो जो भी कदम उठाएंगे आप सबके साथ मिलके उठाएंगे, अपनी सबकी सेहत के लिए उठाएंगे। पहले हम लोगों ने ऑर्डर जारी किए थे Delhi के अंदर बीस लोगों के एक साथ इकट्ठा होने के ऊपर, आज उसको हम रिवाइज़ करके पाँच लोग कर रहे हैं। ऑर्डर जारी अभी होने वाले हैं कि पाँच से ज़्यादा लोग एक जगह इकट्ठे ना हों, और अगर कहीं हैं भी तो अपने बीच में एक एक मीटर का फासला रखें। कई जगह ऐसे होती है जहाँ पे लाइनें भी लगनी होती हैं, वहाँ भी एक एक मीटर का फासला, लाइन भी अगर लगी है तो एक एक मीटर का फासला अपने बीच में रखें। कल प्रधानमंत्री जी ने ऐलान किया है janata curfew का, उसको मद्देनज़र रखते हुए कल ट्रेन्स भी नहीं चल रही है, मेट्रो भी नहीं चल रही है, कई सारे ऑटो टैक्सी भी सड़क पे नहीं होंगे। आ, हमने इस बारे में काफ़ी विचार किया कि क्या सारी बसें सड़क से बंद कर दी जाएं, तो उसमें एक ये विचार आया कि अगर सारी बसें हम लोगों ने बंद कर दी तो जो इमरजेंसी जिन लोगों को होगी उन्हें दिक्कत हो सकती है। तो कल हम फिफ्टी परसेंट बसेस सड़क पे कल नहीं चलाई जाएंगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।